आप सभी लोग video को लाइक जरूर करें ताकि हम ऐसे ही और भी अच्छे video आपके लिए ला सकें। Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को ब्रायोफाइटा के बारे में बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा video अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। ब्रायोफाइटा का प्रयोग सर्वप्रथम रॉबर्ट ब्रून ने किया था। ब्रायोफाइटा एक ग्रीक शब्द है जो ब्रायोन्स यानी मॉस, पाइथन यानी प्लांट को लेकर के बना हुआ है, यानी एक समूह को प्रदर्शित करता है। इसके अंतर्गत लिवर बर्ड्स, हॉर्नवर्ट्स, मांस पौधे आते हैं। ब्रायोफाइटा जो पौधे होते हैं नम एवं छायादार स्थानों पर उगते हैं। इन्हें वृद्धि एवं निषेचन की क्रिया के लिए पर्याप्त मात्रा में जल की आवश्यकता होती है। अर्थात ये पौधे कहाँ उगेंगे? नम स्थानों पर उगते हैं और जहाँ पर छाया होती है उन स्थानों पर उगते हैं। इनकी वृद्धि एवं निषेचन के लिए अर्थात इनके बढ़ने के लिए और रिप्रोडक्शन निषेचन के लिए क्रिया के लिए पर्याप्त जल की आवश्यकता होती है। अर्थात ये स्थलीय होने के साथ साथ जीवन चक्र पूरा करने के लिए जल पर भी निर्भर रहते हैं। एक तो स्थलीय होते ही हैं, लेकिन जीवन चक्र पूरा करने के लिए क्या करते हैं, जल पर भी निर्भर रहते हैं। ब्रायोफाइटा समुदाय का मुख्य पौधा युग्मोद्भिद होता है या गैमेटोफाइट्स होता है, जो आत्मपोषी एवं स्वतंत्र होता है। चलिए अब इसके आवास के बारे में बता देते हैं या Habitat के बारे में आपको बता देते हैं। ब्रायोफाइटा समूह के पौधे अधिकतर नम एवं छायादार स्थानों पर पाए जाते हैं, अर्थात ऐसे स्थानों पर जहां पर नमी होती है और छाया होती है। और कहां-कहां पर पाए जाते हैं? पहाड़ी, चट्टानों, मैदानों, वृक्षों की छाल, नदी एवं तालाबों के किनारे, पुरानी नम दीवारों आदि स्थानों पर पाए जाते हैं। तो वृक्षों की छाल पर, नदी एवं तालाबों के किनारे पर पाए जाते हैं और पुरानी जो नम दीवारें होती हैं उनमें भी ब्रायोफाइटा के पौधे पाए जाते हैं। वर्षा ऋतु में अधिक वृद्धि के कारण ये भूमि पर हरे रंग के स्तर का निर्माण करते हैं और जब कभी वर्षा अधिक होने लगती है, अधिक वृद्धि होती है, तो वहाँ पर ये हरे रंग के, इनमें जब अधिक वृद्धि हो जाती है तो क्या होता है कि ये हरे रंग का स्तर का निर्माण करते हैं, लगता है कि सब हरा हरा सा भाग दिख रहा है। ये अधिकतर स्थलज होते हैं, लेकिन होते कैसे? अधिकतर स्थल पर पाए जाते हैं, स्थलज होते हैं, परंतु कुछ जलीय जंतु भी होते हैं, अर्थात कुछ जातियां इनकी ऐसी होती हैं कि जो जल में भी पाई जाती हैं। कुछ पौधे आपको बता दें शुष्क वातावरण में भी उगते हैं, अर्थात मांस मरुस्थलीय पौधे में पाया जाता है। इसी प्रकार कुछ ब्रायोफाइटा होते हैं, अधिपादप जो होते हैं वो मृतजीवी भी होते हैं। तो कुल मिलाकर के ये इनका आवास हो जाएगा। अब अगर पोषण को देखा जाए, न्यूट्रिशंस को देखा जाए, तो अधिकतर ब्रायोफाइट्स में क्लोरोफिल पाया जाता है, यानी अधिकतर जो ब्रायोफाइट्स होते हैं, जो ब्रायोफाइटा के पौधे होते हैं, उनमें क्लोरोफिल होता है। और क्लोरोफिल अगर है, यानी हरा रंग है, हरा पर्णहरिम है, तो क्या होता है कि वे स्वतः अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा बना लेते हैं।
जिस पौधे में आपको बता दें कि जिस पौधे में जितना भी भाग हरा होगा, अगर हरा भाग है तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया होगी और प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा वे अपना भोजन का निर्माण कर लेते हैं। इस प्रकार ये आत्मपोषी होते हैं। कुछ ब्रायोफाइट्स जैसे बैक्सबोमिया, एफिला या क्रिप्टोथैलस मिराबिलिस मृतोपजीवी होते हैं, यानी ये कुछ ब्रायोफाइट्स जो होते हैं ये मृतोपजीवी होते हैं। ये अपना भोजन सड़े गले पदार्थों से प्राप्त करते हैं। तो आत्मपोषी जो अपना भोजन स्वयं बना लें, यानी ऑटोट्रॉपिक यानी प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से, और पोषण में जो मृतोपजीवी होते हैं, ऐसे जीव जो मृत पदार्थों से अपना भोजन, सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन बनाते हैं, मृतोपजीवी कहलाते हैं। तो ये हो जाएगा पोषण या न्यूट्रिशंस। फिर आते हैं इनकी शारीरिक रचना पर यानी Body structure पर। तो इनका मुख्य पौधा युग्मोद्भिद होता है, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, इनका मुख्य पौधा युग्मोद्भिद या gametophyte होता है। यह प्रायः हरे रंग का सुकाय होता है, यानी जो इनका पौधा होता है हरे रंग का सुकाय होता है। सुकाय का मतलब होता है कि उसमें न पत्ती हो न शाखाएं हो, सीधे ऐसे ही जैसे नवोद्भिद होता है निकला हुआ हो तो सुकाय होता है, जैसे रिक्सिया एवं मार्केंसिया में जो आप चित्र देख रहे हैं ये रिक्सिया में इस तरह से होता है। कुछ सदस्यों में ये मूलाभास तना एवं पत्तियों में भी विभाजित होते हैं। जो अन्य पौधा आप देख रहे हैं इनमें क्या होता है कि इसमें तने भी होते हैं, पत्तियां भी रहती हैं। जैसे
ये जो मांस का पौधा आप देख रहे हैं बिल्कुल ये इसी का उदाहरण है। इसमें पत्ती भी है, तने भी हैं।
इनके पौधों में वास्तविक जड़ों का अभाव होता है, यानी जो इनका Body structure होता है उसमें क्या होता है कि वास्तविक जड़ें ट्रू रूट्स नहीं होती हैं। जड़ों के स्थान पर एक अथवा बहुकोशिकीय मूलाभास पाए जाते हैं। जहां पर जड़ें होती हैं वहां पर एक मूलाभास राइजोइड्स होता है या फिर बहुकोशिकीय राइजोइड्स पाए जाते हैं, जो युग्मोद्भिद को भूमि पर मजबूती के साथ खड़ा रखते हैं। यानी यही जो मूलाभास होते हैं इसी के कारण ये युग्मोद्भिद जो होता है ये मजबूती के साथ भूमि पर पकड़े रहता है, भूमि में पकड़ाव बनाए रहता है, भूमि पर खड़ा रहता है तथा भूमि से जल एवं खनिज लवणों का अवशोषण करते हैं और भूमि से जल तथा खनिज लवणों का अवशोषण करते रहते हैं। मांस में मूलाभास बहुकोशिकीय, शाखित एवं तिरछी पट्टियों युक्त होते हैं। और जो मांस होता है उसमें क्या होता है कि मूलाभास जो होता है बहुकोशिकीय होता है, शाखित होता है और तिरछी पट्टियां होती हैं उसमें। संरचना में सुकाय प्रायः चपटे होते हैं। इस समूह के पादपों में संवहन ऊतकों का पूर्ण अभाव होता है, अर्थात जो वेस्कुलर टिश्यूज होते हैं इनमें नहीं पाए जाते हैं, यानी संवहन ऊतकों का पूर्ण रूप से अभाव होता है, अर्थात इनमें दारु एवं फ्लोएम नहीं पाए जाते हैं। संवहन ऊतक नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ कि दारु यानी जाइलम और फ्लोएम नहीं पाए जाते हैं। मार्केंसियल्स क्रम के सदस्यों को छोड़कर अन्य सभी ब्रायोफाइट्स में शल्कों का अभाव होता है। चलिए अब आपको ब्रायोफाइटा के कुछ प्रमुख लक्षणों को बता देते हैं, जिसमें से पहला लक्षण है इनका शरीर थैलोफाइटा की अपेक्षा अधिक जटिल होता है। यानी जो ब्रायोफाइटा होते हैं ये थैलोफाइटा से अधिक जटिल शरीर के बने होते हैं, यानी इनका शरीर अधिक जटिल होता है।
फिर दूसरा है, इनमें तना और पत्तियां जैसी संरचनाएं पाई जाती हैं। जो ब्रायोफाइटा पौधे होते हैं, ब्रायोफाइट्स होते हैं, इनमें तना और पत्तियों जैसी संरचनाएं पाई जाती हैं। तीसरा है, जड़ के स्थान पर मूलाभास होते हैं, यानी जहां पर जड़ होती है वहां पर इनमें मूलाभास पाए जाते हैं। मूलाभास अभी आपको बताया था कि जब वास्तविक जड़ें नहीं होती हैं तो उनके जड़ों के स्थान पर एक अथवा अनेक यानी बहुकोशिकीय मूलाभास पाए जाते हैं। तो जड़ के स्थान पर मूलाभास होते हैं जो मृदा से जल व लवणों का अवशोषण करते हैं। यही मूलाभास क्या करते हैं कि मिट्टी से जल तथा अन्य खनिज लवणों का अवशोषण करते रहते हैं। अगला है, इनके शरीर में अवशोषित जल व अन्य पदार्थों के संवहन के लिए विशिष्ट ऊतक नहीं होते हैं। यानी इनके शरीर में जो अवशोषित जल होता है, यानी जो अवशोषित करते हैं जल को, उसके लिए पदार्थों के संवहन के लिए कोई विशिष्ट ऊतक नहीं होता है। अगला, ब्रायोफाइट्स नम एवं छायादार स्थानों पर पाए जाते हैं। और ये कहाँ पाए जाएंगे? नम स्थानों पर पाए जाएंगे, छायादार स्थानों पर पाए जाएंगे। इसी कारण इन्हें पादप वर्ग का उभयचर भी कहा जाता है, क्योंकि ये नम एवं छायादार स्थानों पर पाए जाते हैं, इसीलिए इन्हें पादप वर्ग का उभयचर भी कहा जाता है। कहने का मतलब ये हुआ कि कुछ वैज्ञानिक ब्रायोफाइटा समुदाय को वनस्पति जगत का एम्फीबिया वर्ग भी कहा जाता है, यानी कुछ वैज्ञानिक इसको एम्फीबिया वर्ग भी कहते हैं ब्रायोफाइटा को। उदाहरण के रूप में कुछ ब्रायोफाइटा के नाम आपको बता दें, जैसे मांस है या इसको फ्यूनेरिया भी कहा जाता है, रिक्सिया है, मार्केंसिया है, आज ये कुछ ब्रायोफाइट्स के उदाहरण होते हैं। चलिए अब आपको ब्रायोफाइटा का आर्थिक महत्व बता देते हैं, अर्थात Economic importance of Bryophyta बता देते हैं। तो पौधों के अन्य वर्गों की तुलना में ब्रायोफाइटा के आर्थिक महत्व कम है, यानी अन्य वर्ग जो होते हैं उनके आर्थिक महत्व अधिक होते हैं, लेकिन इसके कुछ आर्थिक महत्व कम होते हैं। कुछ मुख्य आर्थिक महत्व आपको बता देते हैं, जिसमें से पहला है ब्रायोफाइटा के पौधे मृदा अपरदन को रोकने में सहायता करते हैं, अर्थात सॉइल इरेक्शन करते हैं। मृदा अपरदन को रोकते हैं, यानी मृदा जो कटती बहती है उसको कटने बहने से रोकते हैं। ये सघन चटाई के रूप में मिट्टी को रोकने एवं उसे अपने स्थान पर जमाए रखने में सहायता करते हैं, यानी मिट्टी को कटने नहीं देते हैं, बहने नहीं देते हैं, जमाए रखने का कार्य करते हैं। एक तो आर्थिक महत्व ये हो जाएगा। फिर दूसरा है, इनके पौधों में जल अवशोषण की शक्ति बहुत अधिक होती है। जो पौधे होते हैं इनमें जल अवशोषण करने की शक्ति अधिक होती है, जिसके कारण अधिक वर्षा के समय ये बाढ़ को रोकने में सहायता करते हैं। अधिक जब वर्षा होती है तो बाढ़ को रोकने में सहायता करते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें जल अवशोषण की शक्ति बहुत अधिक पाई जाती है। ये हो जाएगा दूसरा। फिर तीसरा है, मांसों का प्रयोग कांच की वस्तुओं एवं अन्य टूटने वाली वस्तुओं के लिए पैकिंग सामग्री के रूप में किया जाता है। जो मांस होते हैं इनका प्रयोग कांच की वस्तुओं एवं अन्य टूटने वाली वस्तुओं के लिए पैकिंग के रूप में किया जाता है, यानी पैकिंग सामग्री के रूप में इसका प्रयोग करते हैं। और फिर अगला है sphagnum मांस एक प्रकार का ईंधन उत्पन्न करता है। ये जो पौधा होता है ये एक प्रकार का ईंधन उत्पन्न करता है जिसे पीट कहा जाता है। यह दलदल वाले स्थानों पर एकत्रित होकर धीरे-धीरे अपघटित होता रहता है, यानी कहाँ पर एकत्रित होता है? दलदल वाले स्थानों पर, और धीरे-धीरे करके अपघटित होता रहता है, खत्म होता रहता है और बाद में इसका प्रयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। फिर अगला है एस्किमोज निवासी sphagnum का प्रयोग चिराग में बत्ती की जगह करते हैं, यानी sphagnum का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? बत्ती की जगह पर, जैसे चिराग में बत्ती होती है उसी तरह से sphagnum का प्रयोग किया जाता है। अगला है मांसों का प्रयोग प्रतिरोधी या एंटीसेप्टिक की तरह से किया जाता है, यानी जो मांस होता है इसका प्रयोग किस में करते हैं? प्रतिरोधी या एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है। फिर अगला है छोटे मांसों का प्रयोग प्रथम विश्व युद्ध में रुई की जगह किया जाता था। जो छोटे मांस होते थे इनका प्रयोग कहाँ करते थे? प्रथम जब विश्व युद्ध हुआ था उसमें रुई की जगह पर इसका प्रयोग किया जाता था। फिर अगला है पीट मांसों का प्रयोग शोधशालाओं में बीजों के अंकुरण करवाने में तथा बगीचों में नवीन पौधों के लिए बिस्तर तैयार करने में किया जाता है। जो पीट मांस होता है इसका प्रयोग शोधशालाओं में बीजों के अंकुरण करवाने में, यानी बीजों को अंकुरित करवाने में प्रयोग किया जाता है इसका, और बगीचों में नवीन पौधों के लिए बिस्तर यानी बेड तैयार करने में किया जाता है। फिर अगला है ब्रायोफाइटा के पौधों का पारिस्थितिकीय महत्व भी है। ये महत्वपूर्ण स्थल निर्माण का कार्य करते हैं। जो ब्रायोफाइटा होते हैं ये महत्वपूर्ण स्थल निर्माण का कार्य करते हैं। लिबर्ट बर्ड मांस तथा लाइकेन ही वे प्रथम पौधे हैं जो ऐसे स्थानों पर जहां की पौधों का उगना असंभव होता है पहले वृद्धि करके स्थल का निर्माण कर, करते हैं। इस स्थल पर पहले घासों तथा फर्न आदि के पौधे उगते हैं तथा बाद में झाड़ियां व काष्ठी पौधे उगते हैं। फिर अगला है मांस में अत्यधिक जल अवशोषण गुण के कारण इसका प्रयोग रोपणों यानी ग्राफ्ट तथा शाखा को बांधने में किया जाता है। तो इस प्रकार से आज मैंने आप लोगों को ब्रायोफाइटा के बारे में कुछ जानकारी दी। आशा है आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो के नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।